हलो दोस्तों स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने योट्यूब चैनल जैक पुरुपे आज के इस वीडियो में हम आपको डिसकस करने वाले हैं क्लाश 12 का आर्ट्स का हिस्ट्री का मॉडल सेट 1 लेकर आए हैं इसके अलावा यदी आप हमारे चैनल पे पहली बर आए तो सब्सक्राइब कर लेगा आपके मॉबाइल पर जाता रहा है यदि आप क्लाश 12 के इस टुडेंट से है तो कभी कभी आपको नॉटिफिकेशन नहीं जाता है तिसके लिए आप अपने WhatsApp गुरूप को जोईन कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिश्यम दे देंगे और Telegram गुरूप को जरू जोईन कर लेना ताकि आपको वीडियो का लिंक आप तक पहुंसता जाए ठीक है, चले स्टार्ट करते देखते क्या है हमारा पहला सवाल, सबसे पहला सवाल देखे, इसका हम डिस्कस करने वाले हैं सबसे पहले सवाल में कहा रहा है, सिंदु घाटी के निवासी को किस धातु का ग्यान नहीं था सोना चांदी लोहा या तांबा तो उनको लोहा का ग्यान नहीं था आप्सन नमबर गो इसका सही जवाब हो जाएगा अगला सवाल देखे क्या है मोहन जोदोलो की खोज 1922 में किस ने किया था दया रामसाहनी ने मेधो स्वरूप वरस ने राखलदास बनर जी ने या रंगनाथ राव ने तो सही जवाब हो जाएगा आपको उप्सन नमबर गो राखलदास बनर जी ने अगला सवाल देखे क्या है उरूप का समंद्र गूप किसे कहा गया है पर्थम 5 में 10 में या 13 में तो सही जवाब हो जाएगा 13 में ओप्सन नमबर गो तो 11, 12 और 13 से पता चलता है तो यहां पर सिप आपको 13 में ओप्सन दिख रहा था इसलिए यह आंसर हो गया नेक्ष्ट है अभिग्यान सांतुक साकुंतलम के रचनाकार कौन है तो काली दास हो जाएगा ओप्सन नमबर को इसका सही जवाब हो जाएगा नेक्ष्ट देखे क्या है रिगवेत में पुरुष सुक्त में सरुपर्तम किस वर्न का उलेख मिलता है तो ब्राहमन वर्न का ओप्सन नमबर को इसका सही जवाब है नेट देखे क्या है वीर सेव लियांगत आंदुलन का जनक कौन है तो इसका जनक हो जाएगा आपका option नमबर गो बास वनना ठीक है पर्थी किसके काल में मतलब कि फल फुल रही थी यह बताना है आपको सही जवाब हो जाएगा आपका जहांगीर के काल में नेक्ष्ट है भारत का अंतिम मुगल समराट कौन था तो बहादूर सा जफर था ऑप्सन नंबर घौ हो जाएगा अगला सवाल देखे क्या है अस्था एक वीडियो का सॉलूशन को नोटिफिकेशन आपके पास जाए तो जल्दी सा सब्सक्राइब कर लो अगर अपने निक्या तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए काफी महनत लगती है आप लोग के लिए वीडियो बनाने में विजय नगर का महंतम सासा कौन था कौन थ गया है अगला सवाल है मद यूगिन यात्रियों का सर्ताज किस यात्री को कहा गया है तो मद यूगिन सर्ताज जो है मारको पोलो को कहा जाता है नेक्स्ट है महाल वाली बंदवर्थ किसके द्वारा लागू किया गया तो महान वाली बंदवर्थ लॉड हैस्टिंग्स के लिख लिजेगा नेक्स्ट है उल्गुलान विद्रो का नेता कौन था तो बिर्सा मुंडा थे घौनमबर आंसर हो जाएगा रयत बाली वेवस्ता में भूमी का स्वामी कौन हो रहा था तो किसान स्रिफ ओनली किसान ने पंजी कृत किसान कौन से किसान पंजी कृत ठीके इंडिया कंपनी के अस्थापना कभी तो इस वी में याद रखेगा नेक्स्ट क्या हो जाएगा देखते हैं कि आप लोगो को क्या आता है ठीक है आप लोग जरूर इसका आंसर को कॉमेंट बॉक्स में टाइप कीजिए ताकि अगर यह सवाल काफी इंपोर्टन अगर एक् साथ दीपो को नहर किसे का गया है मुंबई को का गया है नेक्स्ट अकिल भारती अस्तर पर पहली जनगना कब हुई थी तो अकिल भारती अस्तर पर पहली जनगना हुई थी आपका 1872 इस वी में कब हुई थी 1872 इस वी में बासको डिगामा किस सन में भारत पहुँचा था भारत वो 1498 में तो पहुचा था लेकिन कब पहुचा था 17 मार्च यहां पर आपको लिखा गया है यहां पर 17 माई भी है तो यहां पर हो जाएगा आपका 17 माई दिया है लेकिन ओरिजिनल में 20 माई होना चाहिए क्या होना चाहिए 20 माई होना चाहिए वैसे आप लोग देख ल कफनखाय हो जाएowa है तो आफ से रुठाता है याद करो या मरो का नारा किस ने दिया था तो महातमा गांधी ने दिया था सर की उपाधी कि से लोटा दी थी तो रवीन्तरिनार gems a कर दिति तो आप्रापन नम्बरोट एक अगस्त जलिया वाला बाग हत्यकांट कब वह था 13 अपरेल 1919 को वह था आप्सन नंबर खौ इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा काला कानून किसे कहा गया है तो रॉयल एक्ट को हम लोग काला कानून कहते हैं किसको रॉयल एक्ट को सुभास चंदर बोस ने कहां पर आजाधिन फोच का गठन किया था तो वर्मा में याद रखेगा खौ ऑप्सन भारत का विवाजन ब्रिटिस सासन के किस योजना का परिनाम है तो माउंट बेटिन योजना का परिनाम है ठीक है भारत सोतंतरता अधिनियम कब बना भारत में जो सोतंतरता अधिनियम बना वो कब बना आपको बताना है साई जवाब हो जाएगा इसका 15 अगस 247 को ओप्सन नंबर गो हो जाएगा सोतंतर भारत का पर्थम गवर्नर जनरल कौन था तो देखें जब हम लोग का भारत सोतंतर भारत तो उसी समय पाकिस्तान बना था और कौन से योजना समय था लॉड्ड मॉ याद रखेगा भारती सम्मिधान के अनुसार सम प्रभुता किसमे नहीं थे तो सम्मिधान में नहीं थे याद रखना है सभी को भारत को सोतंतर गंतंतर घोसित किया गया था कब भारत को कब गंतंतर घोसित कर दिया गया था तो 26 जनवरी 1950 को ओप्सन नंबर खो इसका सही जवाब हो जाएगा 39 में कह रहा है कि निम्ने में से कौन महिला आयोग समिधान का सभा की सरस्य थी सरोजनी नाइडू थी हंस महता थी दुरुगा दुरुगा बाई देश्मुक ये तीनों थी इसलिए सही जवाब हो जाएगा आपको ऑप्सन नंबर गो सही जवाब हो जाए और हाँ आप लोगों को बता दें आप लोग जल्दी सा टेलिग्राम चैनल को जोईन कर लेना ताकि आपको हर एक वीडियो को नौटिफिकेशन मिलता रहे 24 जनवरी 1950 को समिधान सभा के कितने सरस्यों ने समिधान पर हस्ताक्षर की है most important question है सही जवाब हो जाएगा 284 कितना हो जाएगा 284 लोगोंने समिधान सभा पर क्या किये थे हस्ताक्षर किये थे तो उमीद करते हैं कि दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो पिलीज वीडियो पे एक प्यारा सा कॉमेंट कर दीजेगा वीडियो को लाइक कर दीजेगा जन्दी सा सभी दोस्तों को सियर कर दीजेए और मॉडल सेट अभी तक डाउनलोड नेकी है तो टेलिग्राम चैनल पर मॉडल सेट अबलेबल है वहाँ पिछा कर आप लोग डाउनलोड कर लो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है मिलते हैं हम लोग अपने ये कर दो आत वार है